हेलो फ्रेंट आज आप लोगों को देखाने वला है विंडोज 8.1 प्रो केसे इनस्टल करता है इसके लिए आपका कम्पीटर सबसे पहले बन करें और यूएजबी लगाए फ्रॉम यूएजबी हाव टू इनस्टल वींडो सब्तो आपको प्रो आपंस देखाने के बाद यूएजबी लगाने के बाद पवरान करने बवाद f9 दबाए यह इस तरह का आपको पस डिस्पिल ओपन हो जाएगा निचे लिखा है सेंडिक्स यूएजबी इसका उपर इंटर करें उसका बाद इंटर इंटर टू दुदुफा दबात रहे साथ साथ फिर अभी यह विंडोस पे आ गया छेफैन करके रुपा गराईस करके आपको पसकफ डिस्प्ली ओजायेगा इसमें लिखा जाएगा लगा सा विल इस तरह को उपन हो जाएगा तो यह पर अपने करना कुछ चैंज़ने करना त्सक्त मारना नेक्सट उसका बाद यह इनिश्ट टर विंडोस इनिश्टल ना यह इस तरह को ओपन हो गया हमने करना है विंडोस 8.1 पोड़ो तो सबसे पहले वाला है वह हम लोग सिलेट करके बाद में नेक्स्ट करना है अब यह ऐसे सिलेट करना है आई एक्सेप्ट यह आएक्सेप्ट इस सिलेट करके दुबड़ा नेक्स्ट का उपर क्लिक करना है अभी सबसे निचे होला है Custom, Install, Windows इसका उपर किलिक करके इस तरह आएगा यह सारे partition अपने डिलेट करना है एक एक करके यहाँ पर तीन partition बना हुआ है तीनो एक एक सिलेट करके पुरा डिलेट करना है तो इसका अंदर पहले जो data है जो इंडोज है वो सारे डिलेट हो जाएगा फिर नया हो जाएगा पुरा नया वो इंडोजी ने स्टल हो जाएगा तीनो डिलेट हो गया अभी next करना है next करने का बाद time लेगा इसमें setup है total 4 setup है एक, दू, तीन, चार, पांच setup है total, यह सारे एक, एक करके complete हो जाएगा, दूसरा setup में जएदा time लगेगा बाकी last और तीन setup में जएदा time नहीं लगेगा इस तरह के यह सारे setup complete होने देना है और कुछ नहीं करना है, अभी best wait करना है बाद में automatic complete होने के बाद आपका बाद सामने एक page आ जाएगा मैं आपको सारे इसका पूरा इनस्टल में आपको बताएगा एक करके सिधा तरीका है, बैस आप वीडियो पुरा देखे easy समाज आ जाएगा इस तरह का यह देखे, पहले setup होगे दूसरा setup में तीन परसेंट तो इस तरह का परसेंट सारे 100 तक जाएगा, उसका बाद तिसरा setup में जाएगा चोता बैस यह वाला setup में जदे time लगता है दूसरा setup में बाकी जो तीन setup है ना नीचे इसमें time कम लगता है कर दो कर दो हम में परसेंट कर दो झाल झाल यह भी हो गया अब यह पड़ा गया सिट अप सारे complete होने के बाद ऐसे आएगा तो इसको हम लोग skip करना है यह skip किया इसकीप करने के बाद यह पर आपने कोई short single नाम लिखना है क्योंकि दूबर नाम भी लिखना है किसी-किसी में एक ही दफा मंगता है किसी-किसी विंडोज में में दो दफा मंगता है एंधर हम लोग खरुआ इसको हम लोग skip करेगा, यह से skip लिखावा इसको हम लोग skip करेगा Windows complete होने के बाद हम लोग internet डलेगा तो skip करने के बाद यहाँ पर use express का उपर click करना है यहाँ पर आपने जो नाम देना चाहता है, वो यह नाम यहाँ पर दे सकते हैं जैसे हम HP दिया इसको पर क्लिक करना है बैस अभी wait करना है Windows complete होने वाला है बैस हो गया, setup सारे complete है सारे setting हो गया जैस अभी finishing your setting झाला है झाल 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 बिस हो गया है विंडोज अभी थोरा टाइम लगेगा इस तरह का आपका परस्ट एक एक करके कुछ बताएगा लेक्स स्टार्ट आ गया यह आपका विंडोज पर आ गया बैस यह विंडोज 8.1 प्रो हो गया आप अभी डिक्स्टॉप में आइकोन लने के लिए रैट क्लिक करके परस्टनलाइज में जाए आउप पर सेंच सेटिंग यह पर जाके यह सारे आइकोन है इसका पर क्लिक करके सार ओपन कर दें एपलाई ओके करने के पाद बैस आपका लेपटाप में विंडोज प्रो 8.1 प्रो इस तरह के हो जाएगा प्रपर्टिस में जाके चेक करें यह पर विंडोज 8.1 प्रो बहुत इजी तरीका है आप आपका लेपटाप में भी इस तरह के कर सकता है थैंक्स पर वाचिंग